असलाम अलेकुम गैस के हाले आप लोग के वेलकाम बेक टो माई चैनल और मैं हूँ आपका मोस्ट फेवरेट होस्ट अरम खान तो गाइस आज आप लोगा भाई बहुत हीरो जैसे लग रहे तो गाइस आज आप लोगा भाई बहुत हीरो जैसे लग रहे वही बात है भाई कब तक चुपोगे पेड़ों की आड में कभी तो मिलोगे लुन्डा बजाए अरे नहीं नहीं भाई ऐसा नहीं है तो गाइस अपनी टॉपिक की दरफ चलते हैं और आज हम रेक्शन देने वाले हैं तो टाइटल तो बहुत ही ड्रॉना सा है तो चेक करते हैं कि भाई इस वीडियो में क्या ऐसा है जो ऐसा टाइटल दिया वह है और गाइस मोस्ट इंपोर्टेट थिंग जो मैं बोलना भूल गया हूं और अफ लोकल्य में अच्छी अच्छी वीडियो में और डा सकूं और मैं मोटिवेट होता रहों तो अब वीडियो बजाने चलते हैं और बाकी बाते बात में तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं करते हैं अपना काउंट टाउन एमी लोईस थोरपी दोस्तो अगर कोल ड्रिंक्स की बात की जाए तो ये हर किसी को ही पसंद होती हैं नॉर्मली लोग कोका कोला या पेपसी का एक दिन ही पीते हैं लेकिन न्यूजिलेंड में रहने वाली एमी लोईस को कोका कोला कुछ ज्यादा ही पसंद थी ये 34 साला आंटी एक दिन के अंदर 6 से 8 कोका कोला की बॉटल्स गड़ब कर जाती थी वैल ये आंटी वैसे ही बहुत ज़वा मोटी थी उपर से डेली कोका कोला का पूरा टैंकर पी जाना ये तो और भी ज़दा खतरनाक था लेकिन इस औरत ने किसी की एक नहीं सुनी बलके दे पर दे कोका कोला की तबाही करती रही असल में इसे कोई और काम दंदा नहीं था तो ये मोटी सारा दिन कोल ड्रिंक स्पीकर बिस तर पर पड़ी रहती थी और आप सब तो जानते ही है कि ये ड्रिंक कितनी सदा नुकसान दे होती है वेल दिसंबर 2018 की एक रात को इसने इतनी सदा कोका कोला पे ली थी कि जब ये रात को सुई तो सुबह तक इसकी मेदे ने जवाब दे दिया था और ओवर कंसम्शन की वज़ा से इसकी टेथ हो गई थी सुबह जब इसकी फैली ने से देखा तो ये कोका कोला की नीन सो रही थी डॉक्टर्स का कहना था कि इसकी टेथ कोका कोला में मौचूद कैफीन की बज़ा से हुई थी लेकिन बारहाल जो भी हो ये दुनिया की वाहिद आंटी है जो कोका कोला पीकर लोड़क गई थी जॉन चाओ आप सब ने बहुत सी मूवीज में इस तरह की आदमखोर जंगली लोग देखी होंगी जो कि लोगों का शिकार कर लिखाते हैं लेकिन ये लोग सिर्फ मूवीज में ही नहीं बलकि इंडिया के सेंटिनल आइलेंड पर रियल में पाए जाते हैं ये जंगली कबीला इस आइलेंड पर कई सबीयों से रह रहा है और जो भी इस आइलेंड के करीब जाने की कोशिश करता है ये इस पर तीरों से हमला कर देते हैं और इनकी जान लेने में एक सेकंड भी नहीं लगाते ये सब जानने की बावजूद भी जॉन चाउनमी एक शक्स ने इस आइलेंड की लोगों के साथ दोस्ती करने का फैसला किया नमबर 2018 में जॉन ने इंडिया के नॉर्थ ओशन से एक फिशिंग बोर्ट हायर की और इन मचवारों से कहा कि इसे सेंटिनन आइलेंड के करीब उतार दें इसके बाद ये तैरता हुआ इन जंग्लियों के पास पहुंच गया वैली ये आइडिया जितना स्टूपिड लगता है इससे कई ज़्यादा खतरनाक था इन इंडियन मचवारों के मताबिक जैसे ही जॉन किनारे पर पहुंचा तो उन लोगों ने इसे तीर मारना शुरू कर दिये और इसके गले में रसी डाल कर इसे गसीडते हुए अंदर ले गए वैलिन जंगलियों ने जॉन के कबाब बनाए होगे या इसे फ्राइ करके खाया होगा ये बात तो कोई नहीं जानता लेकर इसके बात जॉन भाई किसी को भी नजर नहीं आए बारहाल जो भी हो जॉनी भाई को तो ये फ्रेंड्शिप बहुत ही महंगी बड़ी दोस्तों ये जो शक्साब दिख रहे हैं इसका नाम डेविड रिस्टन है और ये अमेरिका के इलाके मेरी लेंड में रहता था डेविड को सांपों से बड़ा ही प्यार था आम तोर पर तो लोग डॉक्स और कैट्स को पैट बना कर रखते हैं लेकिन डेविड ने एक नहीं बलकि दरजनों सांपों को अपने घर के अंदर पाला हुआ था इसे लगता था कि पूरी दुनिया खलत है और सांप बिलकुल भी खतरनाक नहीं होते 22 साल 19 जनवरी को इसकी नेबर्स ने पुलीस को कॉल की कि डेविड कई दिनों से अपनी घर से बाहिर नहीं निकला जब पुलीस इसके घर पर पहुँची तो डेविड की लाश बरामद हुई असल में इसके प्यारे सांपों में से किसी एक सांप ने डेविड को पपी कर दी थी जिसकी वज़ा से इसकी डेथ हो गई थी आप बलीव नहीं करेंगे कि डेविड ने 125 खतरनाक सांपों को पैट बनाकर घर में रखा हुआ था इवन पूरे घर में इन सांपों के रहने के लिए जगा भी बनाए गई थी और डेविड बकाईदा इन्हें खुराक भी प्रोवाइड करता था डेली मेल नियूस के मताबिक इसके पैट्स में अफरीकन बलैक मामबा और बरमीस पाइथन जैसे खतरनाक सांप भी शामल थे लेकिन अनफॉशनेटली डेविड अपने बेट का चुमा बरदाश नहीं कर सका और इसकी डेथ हो गई अब बंदा मौद को उठा अगर अपने घर पर ले आएगा तो ऐसा तो होगा ही कोरी टेरी दोस्तों ये जो शक्साब दिख रहे हैं इसका नाम टेरी था और ये नियू यॉर्क में रहता था ये एक कंस्रक्शन वर्कर था और इसकी एज 33 साल थी नमबर 2011 में ये अपने दोस्तों के साथ बास्केट बाल मैच खेल रहा था किस मैच के दौरान इसने रेड बुल का एक टिन पिया आप सब जानते हैं कि रेड बुल दुनिया की सबसे पापूलर अनरजी ड्रिंक है लेकिन टेरी को ये ड्रिंक कुछ ज्यादा ही पसंदा आ गई थी ये मैच के दौरान रेड बुल मंगवाता रहा और साथ साथ पीता रहा आप बिलीव नहीं करेंगे कि इस शैंपूने एक एक करके रेड बुल के 12 टिन पिय लिये थे जैसे ही इसने अनरजी ड्रिंक का आखरी टेन खतम किया तो इसकी तबियत बिगड़ना शुरू हो गई अफकॉर्स अब बंदा इतनी जदा अनरजी ड्रिंक पी लेगा तो इससे और क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है टेरी को चकर आने लगे थे और आखरकार वो जमीन पर गिर गया आपको जानके हरानगी होगी कि रेड बुल की ओवर कंजम्शन इतनी खतरनाक होती है कि टेरी साब हॉस्पिटल पहुँचने से पहले ही मौत का शिकार हो गए थे अब बंदा इस तरह की नॉंसेंस हरकते करेगा तो रिजल्ट तो ब्यानगी होगा शियोहारा टेडजू दोस्तो आजकल सोशल मीडिया का दौर है और हर कोई लाइव स्ट्रीमिंग करके अपने आपको फेमस करने में लगा रहता है वैसे तो ये काम जवान लड़की और लड़कियां करते हैं लेगें क्या हो अगर एक 50 साला अंकल को लाइव स्ट्रीमिंग का चस्का पढ़ जाए ये जो बंदा आप दिख रहे हैं इसका नाम टेडजू है और इसकी उमर 47 साल थी ये जापान में रहता था इस चाचो को बुढ़ापे में लाइव स्ट्रीमिंग का बूद चड़ गया था अकदूबर 2019 में ये जापान की बरवानी पहाड़ी मौट फ्यूजी पर लाइव स्ट्रीमिंग के लिए चला गया इसने वीडियो को टाइटल दिया कि लेट्स गो टू स्नोई मौट फ्यूजी और हिरानगी की बाद ये है कि इस बंदे ने सिर्फ एक जैकट पहनी और दो स्टिक्स लेकर पहाड़ पर चड़ना स्टार्ट कर दिया वही अभी लाइव स्ट्रीमिंग करी रहा था कि सेफटी गिर ना होने की वज़ा से इसका पहाड़ से स्लिप हो गया शौकिंग बात ये है कि स्युहारा लाइव वीडियो पर पहाड़ से गिर रहा था और इसकी फॉलवर्स इसे देख रहे थे बतकिस्मती से नीचे गिरते हुए ये चटान से टकरा आ गया और इसकी मौके पर ही डेथ हो गई इसकी सब्सक्राइबर्स ने फॉरण पुलीस को कॉल की लेकिन इसकी बाड़ी बर्फ में गुम हो चुकी थी आखर दो तिन की रिसर्च के बाद रेस्क्यू टीम ने इसकी बाड़ी को ढूंड लिया बिलीव करना मुश्किल है कि सिर्व व्यूस के चकर में इस बंदे ने अपनी जान कवा दी थी ये रियली अनबलिवेबल है लिशान फिगरेसन दोस्तों आप सबने बहुत से ऐसे मजनूत देखे होगी जो लैला को पाने के लिए अपनी जान तक कुरबान कर देते हैं लेकिन क्या आपने कभी किसी ऐसे शक्स के बारे में सुना है जो कि एक टोपी की खातर अपनी जान दे दे ये जो लड़का आप देख रहे हैं इसका नाम लिशान है ये अमेरिका की स्टेड जॉर्जिया में रहता था जून 2008 में ये अपने दोस्त के साथ रोलर कोस्टर की राइड लेने के लिए गया था जब ये लोग रैड ले रहे थे तो इसकी टोपी हवा से उड़ गई और ट्रैक के साथ जाकर पस गई इसने मैनेजमेंट से कहा किसे टोपी वापस चाहिए लेकिन वो जगह बहुत ही खतरनाक थी इसलिए इन्होंने इसे वहाँ जाने से मना कर दिया लेकिन लिशान को वो तलिसमी टोपी किसी भी हालत में लेनी थी इसलिए ये और इसका दोस पार्क में फेंस को तोड़कर रिस्ट्रिक्टेड एरिया में गुस गई ये लोग अभी ट्रैक पर जाही रहे थे कि एक दम से वहाँ पर रोलर कोस्टर आ गई और इसने लिशान को कुचल दिया इसका दोस अकल मन था इसलिए वो ट्रैक की बज़ाए जमीन पर चल रहा था जिसकी वज़ा से उसकी जान बज़ गए थी लेकिन अनफॉशनेटली लिशान ने 10 रुपे की टॉपी की खातर अपने आपको कुर्बान कर दिया था अब इससे बड़ी हमाकत और बला क्या हो सकती है माइकल सेक्सन दुस्तों दुनिया में बहुत ऐसे लोग हैं जो खजाने की तलाश करते हैं ताकि रातो रात अमीर हो जाएं लेकिन कुछ लोग इस लालच में अपनी जान भी गवा देते हैं माइकल भी ऐसे ही लोगों में से एक था फरवरी 2020 में ये अपने एक दोस्त के साथ खजाने की तलाश में चला गया लेकिन ये लोग अपने साथ कोई सेफटी का समान लेकर नहीं गए थे अखर ये लोग पहाडों में पस गए और रेस्क्यू टीम ने इन्हें बचा लिया वेल अगर ये वाकिया किसी और के साथ होता तो वो कभी भी उस जगा वापस ना जाता और माइकल का लालच अभी तक खत्म नहीं हुआ था सिर्फ एक महीने बाद 17 मार्च को ये फिर खजाने की तलाश में उस जगा पर चला गया जहाँ ये गुम हुआ था उस वकत करोना वाइरस की वज़ा से लॉक डाउन चल रहा था और किसी को भी वहाँ जाने की परमिशन नहीं थी पर माइकल ने किसी की एक नहीं सुनी और चोरी से नैशनल पार्क में अपने एक दोस के साथ इंटर हो गया ये शैंपू इतना कॉन्विडेंट था कि अपने साथ सिर्फ कुछ चॉकलेट्स और पाने की बॉटल्स लेकर आया था वेल पहले की तरह ही ये लोग दुबारा रास्ता भटक गए और पहाड़ों में खो गए पर इस दफ़ा करोना वाइरस की वज़ा से हर कोई कॉरंटीन में था और कोई नहीं जानता था कि ये नमोने खजाना ढूंडने जा रहे हैं जब तक पुलीस को इनका पता चलता तब तक बहुत ही देर हो चुकी थी इसका दोस्तो किसी तरह से बच गया था लेकिन माइकल की ठंड और भू की वज़ा से डैथ हो गई थी अब बंदा रात रात इलन मस्त बनने की कोशिश करेगा तो ऐसा तो होगा ही तो दोस्तो आज करें बस इसना ही उमीद आपको वीडियो पसंद रही है अगर आप मेरे इस वीडियो नहीं हो चुकी है और आई होप आप लोगो ने कफे एंजॉय कर आओगा और वीडियो मुझे बहुत अच्छी लगी है और मज़ा भी आया है और दुब भी हुआ है दुख इसलिए हो है क्योंकि कुछ ये ऐसे स्टूपिड लोग थे जिनोंने अपनी मौत का टिकेट खुदी कटवा लिया तुस इनसानों किस बलाई ने बचे हो दुस और बिचारों का टिकेट बस कड़ी के उपर अब तो चले गए और दुसरी बात ये इस बंदी का बोलने का अंदाज बहुत अच्छा था जो बात है इसकी वीडियो पर मैं और रेक्शन देने वाला हूं आप लोग मुझे बत बात है